पिछली क्लास यानी कि कल की क्लास जो मैंने आपको कराई थी वहां पर मैंने आपको जीरो से जो बेसिक वाले वर्ड्स होते हैं वो कवर कराया था। अब मैं उन वर्ड्स को आप किस रूल के साथ लपेटोगे, किस रूल के साथ आप उनको मिक्स करोगे कि आप प्रॉपर एक वाक्य बना पाओगे, इसके बारे में पढ़ेंगे आज की क्लास में। क्लास को चलिए शुरू करते हैं। आप देख रहे हैं Sanreeti English Academy, मैं हूं प्रीति मैम। सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिएगा। और ये कॉन्सेप्ट वाली क्लास होने वाली है जो कि कल की क्लास की आगे वाली क्लास है। तो अगर आपने अभी तक कल की क्लास नहीं की है तो ये वाली क्लास करने के बाद डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, कल वाली क्लास भी कर लीजिएगा प्रॉपर तरीके से, ठीक है। चलिए क्लास को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे इज की, है ना। सबसे पहले इंडिपेंडेंट वर्ड्स की बात करते हैं, फिर बात करते हैं कैसे ये कल वाली क्लास से संबंधित है, इसके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहला शब्द हमारे पास आप, आपकी स्क्रीन पे आपको दिख रहा है इज, आई एस लिखा हुआ है, लेकिन उच्चारण इसका इज होता है। ज के ऊपर जो है, ज के नीचे जो है वो नुक्ता रहता है, ज ऐसा वाला साउंड आता है। तो इसको देखो पढ़ते वक्त ही उच्चारण सही कर लो, नहीं तो फिर अभी पढ़ बोलने के लिए पढ़ रहे हो, फिर उच्चारण सही करने के लिए पढ़ना पड़ेगा। तो जब मैं उच्चारण सही करके पढ़ा रही हूं तो पढ़ लो इज्जत से, ठीक है। चलो इज, इसको कैसे पढ़ते हैं? इज पढ़ते हैं, राइट। इसका मतलब आपको इस्तेमाल होता हुआ कैसा दिखेगा वो आपको डिसाइड करना है। आप हिंदी का जो वाक्य बोल रहे हो उसको देख के आपको डिसाइड करना है कि आपको अपने वाक्य में क्या यूज करना है। तो अगर तो आप अपने वाक्य के अंत में, हिंदी वाले वाक्य के अंत में है का इस्तेमाल कर रहे हो, क्या है? है, या फिर इस्तेमाल कर रहे हो रहा है, रही है, ठीक है। क्या यूज कर रहे हैं? है या तो हमें दिखना चाहिए, या तो रहा है या रही है दिखना चाहिए। तो समझ जाओ कि इसकी ट्रांसलेशन जब करोगे तो इसकी जरूरत आपको पड़ेगी। कैसे जरूरत पड़ेगी इसकी आपकी, वो अब आपको देखना होगा। यानी कि उस वाक्य में आपने ये तो पहचान लिया कि इज है, तो समझ जाओ अगर इज आपने पहचान लिया ना वहां पे, तो आपको वहां पर या तो ही दिखना है, या तो शी दिखना है, या तो इट दिखना है, या तो कोई भी नाम दिखना है। यानी कि आपका जो हिंदी वाक्य है या तो वो वह से शुरुआत हो रही होगी, चाहे वो पुरुष के लिए हो रहा हो या महिला के लिए हो रहा हो, या तो यह उस वाक्य में आप यूज कर रहे हैं, या तो कोई नाम उस वाक्य में आप यूज कर रहे हैं, ठीक है। तभी ही आप वहां पर है, नहीं तो रहा है या रही है का इस्तेमाल हिंदी में कर रहे हैं। अगर ये सारी चीजें फिट बैठ रही हैं तो आप समझ जाइए कि आपके ट्रांसलेशन में आपको ही, शी, इट या कोई भी नाम दिखेगा और उसके साथ इस्तेमाल होता हुआ इज दिखेगा। He is, she is, it is, Rohan is, ऐसा आपको वाक्य जो है अंग्रेजी का बनता हुआ नजर आएगा, ठीक है। ये आइडेंटिफाई करना बहुत जरूरी है, please understand, this is very important, ठीक है। चलो अब समझेंगे वाक्य बनेगा कैसे। एक तो हमने स्टेप जान लिया, पहचानना समझ में आ गया। वाक्य बनता है हमेशा सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट की सहायता से, ठीक है। सब्जेक्ट हमारा होता है कर, कर्ता जो काम कर रहा है, वर्ब हमारा जो होता है वो होता है क्रिया, और ऑब्जेक्ट जो होता है वो बचा खुचा वर्ड्स होता है। और इसी में फेर बदल, आगे पीछे ऊपर नीचे दाएं बाएं करके पूरा पूरा वाक्य जो है इसी इसी खेल के ऊपर बनता है, एसवीओ के ऊपर ही सारा का सारा वाक्य बनता है। जैसे मैं आपको बता दूं, अगर आप कहते हैं रोहन इज अ स्टूडेंट, तो इस वाक्य में सब्जेक्ट जो है वो रोहन है, हमारा यहाँ पर वर्ब का काम जो है वो इज कर दे रहा है, और ऑब्जेक्ट जो है वो अ स्टूडेंट बन गया। क्लियर? क्लियर हो गई बात, ठीक है। अब वर्ब का भी वेरिएशन है, कहां पर Helping Verb का काम कर रहा है, कहां पर मेन वर्ब का काम कर रहा है, फलाना ढिमकाना, सब कुछ है, सब कुछ पढ़ाऊंगी, आगे पढ़ाऊंगी सब कुछ, है ना। अभी जो पढ़ा रही हूं उस पर फोकस करो, कमेंट करने मत आ जाना कि मैम यहाँ पर आपने बताया नहीं कि Helping Verb है, मेन वर्ब है, सारे पढ़ा रखे हैं already, please go to the previous videos, आपको मिल जाएंगे। आगे भी पढ़ाने वाली हूँ, तो धैर्य रखें, है ना, पेशेंस बनाए रखें। इसके अलावा जो दूसरा आपको फॉर्मेट दिखेगा रहा है रही है वाला, उसमें आपको दिखेगा subject plus is plus V four. अब ये वी फोर क्या है? ये है वर्ब का चौथा रूप, जहां पर वर्ब के साथ आईएनजी लग जाता है, है ना, इरेगुलर रेगुलर ये वाला टाइप का वर्ब होता है, सब कुछ बताऊंगी। वो उसके साथ जो है आपको वी फोर लग जाता है। कुछ वर्ब ऐसे होते हैं जिनके साथ एक्चुअली मैक्सिमम वर्ब्स ऐसे होते हैं जिनके साथ वी फोर उसका फॉर्म बदलता है, वी टू होता है, वी थ्री होता है, वी फोर होता है, वी फाइव होता है। तो वी फोर की अपन अभी बात कर रहे हैं, वी फोर जो है वो आईएनजी के लग, आईएनजी लग के बनता है, ठीक है। जैसे ही इज ईटिंग, तो यहां पर सब्जेक्ट है ही, इज हमारा ये वाला स्ट्रक्चर अगर फॉलो कर रहे हैं तो इज हमारा एज इट इज ऐसे ही रह जाएगा, और ईट का वी फोर होता है ईटिंग, आईएनजी लगा, बोला ना ईट के साथ आईएनजी लगा तो ही इज ईटिंग ये बन जाएगा, ठीक है। चलो ढेर सारे उदाहरण देखते हैं, ढेर सारे एग्जाम्पल देखते हैं बेहतर समझने के लिए। वह एक व्यापारी है, he is a businessman, subject verb object. वह एक शिक्षक है, शी इज अ टीचर। यह वह एक यह एक कलम है, ठीक है, it is a pen. Rohan जा रहा है, Rohan is going, subject plus is plus V four. Clear? अब बात करेंगे अगले वर्ड की, जो आपको कहां दिखेगा जब आप अपनी बात करेंगे, हूं या रहा हूं। कहां यूज करता है ये? ये हमेशा आप जब खुद की बात करते हैं, मैं जा रहा हूं, मैं खा रहा हूं, मैं डॉक्टर हूं, मैं स्टूडेंट हूं, आ गया ना, वहां पर आपको उसके सपोर्ट में एम लगता है, ए एम एम इसको पढ़ते हैं, ठीक है। यहां पर आपके आई यानी कि मैं को सपोर्ट करता हुआ आपको एम दिखेगा।
रूल ही इसका होता है कि आई का मतलब मैं होता है और एम जो है वो आई के साथ ही इस्तेमाल होता है, ठीक है, ये रूल है। जैसे ये structure आपको देखना होगा, subject plus verb plus object, I am a student, subject plus am plus V four, I am going. उदाहरण देख लो, मैं एक शिक्षक हूं, I am a teacher, मैं जा रहा हूं, I am going. दोनों तरह का वाक्य, हूं रहा हूं। लड़की होते मैं जा रही हूं तो भी होता I am going, अंग्रेजी में चेंज नहीं होता, ठीक है, वो दोनों जेंडर के लिए सेम रह जाता है। चलो आगे बढ़ते हैं, अगले शब्द की बात करते हैं। अगला शब्द है, तब आपको यूज करना है जब आप वाक्य के अंत में हैं इस्तेमाल कर रहे हैं। आवाज आ रही है, सुनाई दे रही है? हैं मैं बोल रही हूँ, बिंदु लगा हुआ है, है और हैं में फर्क होता है, प्लीज अंडरस्टैंड। आप हिंदी नहीं सुधारोगे अंग्रेजी कभी नहीं सीख पाओगे। हिंदी जो बोल रहे हो उसको सही बोल लो, आप बोलते सही हैं तो आप लिखते सही हैं, समझते सही हैं, दूसरी भाषा समझने में आपको आसानी होती है। हिंदी का ही बिल्कुल एकदम बकवास हालत करके रखोगे, अंग्रेजी कुछ कभी नहीं सीख पाओगे। पहले हिंदी सीखो जाके ढंग से, है ना। तो हैं और है दोनों में फर्क होता है। तो जब भी वाक्य के अंत में हैं या रहे हैं या रहे हो, रहे हो स्पेशल केस में यूज होता है जब यू जो है वो किसी क्लोज वन, नियर वन या दोस्त वगैरह के लिए यूज हो रहा है, तो हो जो है रहे हो स्पेशल केस में यूज होता है, मतलब बहुत ज्यादा यूज नहीं होता है, ये आपके बोलने के स्टाइल के ऊपर डिपेंड करता है इसका यूजेज। लेकिन एक्चुअल में आपको जो दिखेगा हैं या रहे हैं, तो आपको आर का यूज करना है। साथ ही आर का इस्तेमाल आपको ध्यान रखना है कि सब्जेक्ट जो है वो वी, दे, यू, जैसे we are, you are, they are, ऐसा सा दिखता हुआ हो तो आपको समझ जाना है कि यहाँ पर आर मतलब ये आप सही बना रहे हो, अगर हैं, रहे हैं आपको दिख रहा है, और अंग्रेजी आपकी शुरुआत होती हुई you are, we are, they are से दिख रही है तो आप सही जा रहे हो, ठीक है। तो कैसे बनाएंगे, सेम structure फॉलो हो जाएगा, subject verb object, you are a doctor, you are a doctor, subject plus are plus V four, subject are V four. Clear? उदाहरण देखो, हम लोग पढ़ाई कर रहे हैं, we are studying, subject plus are plus V four. वे दौड़ रहे हैं, they are running, subject plus are plus V four. तुम एक डॉक्टर हो, बोला था ना स्पेशल केस है, तुम एक डॉक्टर हो यहां पर है, तो you are a doctor, तो subject plus are plus a doctor हमारा अदर वर्ड्स हो गया, ठीक है। तो चीजें ऐसी सीखी जाती हैं, है ना। पहले कुछ सीखा, थोड़ा सा सीखा, उसको इस्तेमाल करना सीखा, उसके रूल्स हमने सीखे, फिर उससे हम वाक्य बनाना सीखे। सीधे वाक्य बनाना सीखेंगे और बाकी सारा स्टेप्स छोड़ देंगे तो गड़बड़ है, बहुत गड़बड़ है। शुरुआत हो सकती है आपको ऐसे ही ना लगे, आपको लगे कि हाँ ठीक है सीख लेंगे, हम भी कर लेंगे, पर ऐसा होता नहीं है। बेसिक्स जो है मजबूत नहीं होने पे आपको कहीं ना कहीं लाइफ में दिक्कत आती ही आती है, और ये बात तो आप भी अच्छे से समझते हो, राइट। तो चलो आज की क्लास यहीं तक। कैसी लगी क्लास कमेंट करके जरूर बताना। क्लास अच्छी लगी है क्लास को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। और ये क्लास ना बिल्कुल बिल्कुल एकदम दम लगा के प्रैक्टिस करो इस क्लास की। जो बताया है, वाक्य बनाना बताया है, जो वाक्य का उदाहरण मैंने दिया है ऑलरेडी, है ना, नया वाक्य आप कहाँ से ढूंढने जाओगे, इसी वाक्य को उठाओ, कॉपी पे लिखो, कॉपी पे लिखते जाओ और पढ़ो बार बार, लिख लिख पढ़ते पढ़ते लिखो उसको, है ना, बोल बोल करके जोर जोर से, तो देखो कितने अच्छे से आप जो है आपको अंडरस्टैंडिंग कैसे आपकी डेवलप होती है। क्लास कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना। क्लास अच्छी लगी है क्लास को लाइक और शेयर कर देना। आप देख रहे हैं Sanreeti English Academy, मैं हूं प्रीति मैम। सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर देना। कोई कोर्स अगर आपने करनी हो बेसिक से pro, spoken English, English writing, English grammar, English reading या ये ई बुक्स लेनी हो तो आपको हमारी ऐप डाउनलोड करनी होगी गूगल प्ले स्टोर से। जाइए ऐप डाउनलोड करिए गूगल प्ले स्टोर से, Sanreeti English Academy ऐप का नाम है। डाउनलोड और इंस्टॉल करने के बाद आपको वहां पर फ्री पेड दोनों तरह की क्लासेस मिल जाती हैं। आप चाहें तो कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। फ्री करना चाहें फ्री कर लें, पेड कोर्स करना चाहें पेड कोर्स कर लें, कोई समस्या नहीं है। कोई दिक्कत अगर ऐप में आती है तो इस नंबर पर व्हाट्सएप मैसेज करके संपर्क करेंगे। ई बुक्स यानी कि हमारी पीडीएफ वाली किताबें जो हैं इस वेबसाइट पर भी मिलती हैं, तो आपकी जिम्मेदारी है कि अगर आप इनको लेते हैं तो आप इनको डाउनलोड भी कर लेंगे खुद से ही, ठीक है। तो आपको ये करना पड़ेगा, पीडीएफ की किताबें ऐसी ही चलती हैं, ओके। इसके अलावा व्हाट्सएप का ग्रुप, टेलीग्राम का चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि रोज जो यूट्यूब पर क्लास आती है वो सीधे आपको आपके मोबाइल पर डिलीवर की जाती है। तो आपको अगर क्लास अटेंड करनी है तो व्हाट्सएप का ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लेना है। और मैं आपसे मिलूंगी आपकी अगली क्लास में। Till then thank you so much for watching. Stay tuned to Sanreeti English Academy.